ओम शांति। आज हम हमारी अति मीठी और प्यारी दादी प्रकाश मणि जी के अमृत वचन सुनेंगे। हम सभी जनवरी मास में बहुत अच्छी तपस्या कर रहे हैं और दादी जी के क्लास का भी आज टॉपिक यही है कि तपस्या का मूल लक्ष्य क्या होता है। तो दादी जी ने बहुत गहराई से और बहुत सूक्ष्मता से हम सभी को ये बताया है कि तपस्या का अर्थ क्या है, तपस्या में क्या-क्या विघ्न आते हैं और उन विघ्नों को हम किस तरह पार करें। तो सुनते हैं दादी प्रकाश मणि जी के अमृत वचन। क्लास का टॉपिक है हमारी तपस्या का मूल लक्ष्य व्यर्थ संकल्प और संस्कारों को समाप्त करना। व्यर्थ संकल्प और संस्कारों को समाप्त करना। इस नए वर्ष में स्व व सर्व के प्रति प्रेरणादायक बनने के लिए हम सब विशेष भिन्न भिन्न रूप से तपस्या करें। हमारी तपस्या का मूल लक्ष्य हो व्यर्थ संकल्पों, पुराने कड़े संस्कारों को समाप्त करना। व्यर्थ संकल्प और पुराने कड़े संस्कारों को समाप्त करना। किसी भी परिस्थिति के कारण जो संकल्प विकल्प उठते हैं और हमारे बुद्धि योग को तोड़ते हैं, जिससे सारी शक्ति व्यर्थ हो जाती है, अब वह व्यर्थ संकल्प विकल्प समाप्त हो जाएं। समय प्रमाण अब ये व्यर्थ संकल्प विकल्प की स्टेज समाप्त हो जाए। व्यर्थ संकल्प उठने का कारण है कोई न कोई सूक्ष्म में भी इच्छा। जैसे बाबा कहते हैं, बच्चे तुम्हें कोई भी देहधारी याद नहीं आना चाहिए। अगर याद आता है तो उसका कारण है जरूर उसके पीछे कोई इच्छा या स्वार्थ है। बाबा की आज्ञा प्रमाण, श्रीमत प्रमाण कोई देहधारी बुद्धि में याद ना आए, लेकिन दादी जी कहते हैं अगर फिर भी याद आता है तो उसके पीछे कोई न कोई इच्छा या स्वार्थ है। कहाँ भी बुद्धि जाती है तो सूक्ष्म चेक करो, ज़रूर उसके पीछे स्वार्थ होगा। कईयों की बुद्धि में आता है मुझे मान मिले, मेरा शान हो, मेरी इज्जत हो, मेरा नाम हो। ये सूक्ष्म इच्छा भी व्यर्थ संकल्प उठने का कारण है। ऐसी इच्छाएं तपस्या में विघ्न रूप है। नाम मान शान की ये हद की इच्छाएं तपस्या में विघ्न रूप है। इसके लिए बेहद का वैराग्य चाहिए।
जैसे कई समझते हैं, मैं कोई भी सेवा करता हूँ तो उसकी कदर नहीं की जाती, हमारी सेवा को कोई स्वीकार नहीं करते, मानते नहीं हैं। सेवा तो की, लेकिन सूक्ष्म में कई प्रकार का मेवा चाहते हैं। सेवा भी कर रहे हैं, लेकिन अंदर मन में व्यर्थ संकल्प विकल्प चल रहे हैं, इच्छाएं कामनाएं हैं। तो दादी ने कहा एक तरफ सेवा किया, लेकिन दूसरी तरफ कई प्रकार का सेवा का मेवा चाहते हैं। तो चाहना माना ही इच्छा आ सकती है। कोई भी प्रकार की इच्छा होगी तो उसका सामना जरूर करना पड़ेगा। जैसे धन इकट्ठा करने की शक्ति का शौक होता है तो उसके लिए मेहनत करनी पड़ती, बिजनेस में अनेक बाधाओं का सामना करना पड़ता। इसका अर्थ ये नहीं है कि शरीर निर्वाह अर्थ कर्म ही नहीं करना है, करना ज़रूर है, लेकिन एक है शरीर निर्वाह अर्थ कर्म करना अथवा बाबा की सेवा के लिए कर्म करना, और दूसरा है शौक अथवा इच्छाओं की पूर्ति के लिए कर्म करना। शरीर निर्वाह अर्थ कर्म करते अगर याद ये रहता है कि हम जो भी कमा रहे हैं, जमा कर रहे हैं, वो बाबा की सेवा के लिए है, बाबा के लिए है, निमित्त ट्रस्टी होकर संभाल रहे हैं। ये एक है शरीर निर्वाह अर्थ करना। दूसरा है शौक से भविष्य को जमा करने के लिए इच्छाएं कामनाएं रखकर हम कुछ कर्म करते हैं, फिर ऐसे कर्म में स्वयं को बिजी कर लेते जो कंट्रोल से बाहर हो जाता, उसके लिए नींद भी नहीं करते। यदि उसमें अच्छा रिस्पॉन्ड नहीं मिलता तो ना उम्मीद हो जाते हैं। ये कोई बैलेंस नहीं है। टू मच विस्तार करने से फिर जो ज्ञान योग धारणाएं हैं वो पुरुषार्थ ढीला हो जाता है। दादी कहती है ये बैलेंस फिर रखना नहीं आता। तपस्या कहती है कर्म करो लेकिन बैलेंस रखो, सेवा भले करो लेकिन आसक्ति नहीं रखो, स्वार्थ ना हो, घूमो फिरो खाओ पियो लेकिन अनासक्त रहो। अनासक्त स्थिति ऐसी होती है जो सब व्यर्थ संकल्पों से छुड़ा देती है। तो सूक्ष्म चेक करो कि व्यर्थ संकल्प यदि उत्पन्न होते हैं तो उसका कारण क्या है। क्या किसी भी प्रकार का शौक है या कोई आसक्ति है? हर बात का उल्लास रखो, उमंग से करो, लेकिन उसमें आसक्त होकर फंस नहीं जाओ। हर कार्य निमित्त बन करके करो।
कोई भी कर्म करते क्या याद रहे? अनासक्त भाव। आसक्तियों में फंस ना जाओ, भले कितना भी सेवाएं करो, लेकिन दादी कहते हैं सदा अनासक्त रहो, उसमें फंसना नहीं। मान लो कोई ने मुझे कुछ कहा, हमारे कानों तक वह बात आई और किसी से हमारे बारे में कोई बात हमें पता चली कि दूसरे मेरे बारे में ऐसी बात कर रहे हैं, और फिर क्या होगा, मेरी खुशी गुम हो गई। ऐसी फीलिंग आई जो चेहरा ही मुरझा गया। तो तपस्या करने के पहले चेक करो, क्या हमने इस फीलिंग के फ्लू को समाप्त किया है? मेरी खुशी को कोई भी बात नीचे तो नहीं ले आती। छोटे से छोटी बात हो या बड़ी बात हो, किसी भी बात का मेरे माइंड पर असर तो नहीं आता है। यदि माइंड पर असर आया, फीलिंग आई, तो तपस्या भंग हुई। कोई भी बातें सुनते देखते अगर मन डिस्टर्ब हो गया, फीलिंग में आ गए, तो दादी कहते जो तपस्या की है वो भंग हो जाएगी। बाबा कहते बच्चे तुम्हारी स्थिति ऐसी चाहिए जैसे कमल का फूल। कमल फूल अर्थात निर्लिप्त। सब कार्य करो लेकिन निर्लेप रहकर करो, निमित्त मात्र करो। तपस्या का आधार ही है न्यारे और प्यारे बनो, इससे स्थिति अडोल रहेगी। न्यारे प्यारे रहेंगे तो कोई भी इच्छा आसक्ति पैदा नहीं होगी। कमल फूल समान न्यारे प्यारे और निर्लिप्त रहेंगे, निमित्त मात्र होकर कर्म करेंगे तो कोई भी आसक्ति इच्छाएं पैदा नहीं होगी। जब कोई भी आसक्ति नहीं, मान शान, बड़े छोटे, अच्छे बुरे, कोई इच्छा नहीं, तो आपकी स्थिति बहुत बहुत स्वीट हो जाएगी। फिर ऐसी स्थिति से याद में बैठो तो स्थायी याद हो जाएगी, तपस्वी मूर्त बन जाएंगे। याद भी स्थायी होगी और हमारा स्वरूप तपस्वी स्वरूप हो जाएगा। कब होगा? जब छोटा बड़ा, मान शान, अच्छा बुरा, इन सब बंधनों से हम परे रहेंगे, कमल फूल समान निर्लिप्त रहेंगे। तपस्वी मूर्त बनने के लिए इच्छा मात्रम अविद्या बनो। किसी भी प्रकार की अंश मात्र भी इच्छा ना हो, किसी व्यक्ति से स्वार्थ ना हो, वैभवों वस्तुओं की चाहना भी ना हो। ऐसी निस्वार्थी जीवन बनाओ। इसके लिए बुद्धि में त्याग वृत्ति हो। जब हम हैं ही त्यागी वैरागी तो तपस्वी तो बन ही जाएंगे।
तो तपस्या के पहले चाहिए त्याग और वैराग्य। त्याग और वैराग्य जहाँ होगा वहाँ तपस्या होगी। और त्याग और वैराग्य क्या हो? किसी से भी हमारा स्वार्थ ना हो, इच्छा मात्रम अविद्या की अवस्था हो, व्यक्ति वस्तुओं और वैभवों की चाहना ना हो, ऐसी निस्वार्थी जीवन बनाओ। तपस्वी मूर्त बनने के लिए सुनते भी ना सुनो, देखते भी ना देखो। इसके लिए चाहिए सहनशीलता। कईयों की दिल बड़ी कोमल होती है, ज्ञान में कोमल दिल नहीं चाहिए। कोमल दिल वाले को छोटी छोटी बात में फीलिंग आती है जो उदासी ले आती है। कोमल दिल वाला सदा कमजोर होगा, हिम्मतवान नहीं हो सकता, वह डरपोक होगा। कोमल दिल वाला ही जवाब देता कि क्या करूं, मेरे में सहन शक्ति नहीं है, क्या करूं, कैसे करूं, ये सब कमजोरी के बोल है, परवश आत्मा के बोल हैं। तो दादी जी कहते हैं जिनमें सहन शक्ति नहीं होती है उनके मुख से ऐसे बोल निकलते हैं। ज्ञान मार्ग में कोमल दिल नहीं चाहिए। संगठन में चलने के लिए सहनशीलता का गुण बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अनेक प्रकार की बातें सामने आती हैं। संगठन में अलग-अलग भाव, स्वभाव, संस्कार सामना करने आते हैं। तो दादी कहते हैं सहनशीलता का गुण बहुत ज़रूरी है। कभी कोई भाव स्वभाव होगा, कभी कोई मुझे कुछ बोल देगा, इसीलिए सहनशीलता और धैर्यता का गुण बहुत ज़रूरी है। धैर्यता के लिए सहनशीलता ज़रूर चाहिए, तो इन दोनों गुणों को धारण कर तपस्वी मूर्त बनो। धैर्यता और सहनशीलता ये तपस्वी आत्मा का जैसे आभूषण है। तो दादी कहते हैं सहनशीलता के लिए धैर्यता चाहिए, और जहाँ ये दोनों गुण हैं तपस्वी बन जाएंगे। तपस्या अर्थात अपना बुद्धि योग एक बाबा से रखो, एक बाबा को ही देखो, बाबा से ही सुनो, बाबा के संग बैठो, बाबा से मीठी मीठी बातें करो, एक बाबा के सिवाय और कुछ भी दिखाई ना दे। ऐसी मगन अवस्था हो, एक बाबा के सिवाय और कुछ भी दिखाई न दे। उनके दिल में सर्व के प्रति स्नेह रहता, सब मीठे प्यारे लगते, वो किसी से भी नफरत नहीं करता।
हर एक की विशेषता को ही देखता है। ये किसकी विशेषताएं दादी जी सुना रहे? जिनका एक बाबा से अटूट प्यार है तो वो सबकी विशेषताओं को देखेंगे, किसी की भी कमी कमजोरी पर उनकी नज़र नहीं जाएगी। रोज़ चेक करो कि मेरे में कौन सी कमी है जो व्यर्थ संकल्प व विकल्प उठते हैं। दिनचर्या में चेक करो कि किस बात ने, किस कारण ने, किस रूप से मेरी बुद्धि में व्यर्थ संकल्प उत्पन्न किया जिससे बुद्धि योग टूटा। यदि बुद्धि योग टूटता नहीं तो निरंतर आत्मा का दीपक जैसे जगा हुआ है। फिर खुद को और दूसरों को भी रोशन करते रहेंगे। खुद में भी साइलेंस की शक्ति भरी हुई होगी और दूसरों को भी वही वाइब्रेशन मिलते रहेंगे। जैसे दीपक स्वतः ही जहाँ रहता है वहाँ रोशनी करता है, ऐसे तपस्वी आत्मा के वाइब्रेशन जहाँ भी वो आत्मा जाएगी ऑटोमेटिक औरों को भी वो प्रकंपन, वो रोशनी अनुभव कराएंगे। अब अपनी ऐसी स्थिति रखो जो सदा मौज में और मजे में रहो। ऐसा कभी भी ना हो जो कोई बात का चिंतन नींद ही फिटा दे। कईयों में व्यर्थ चिंतन करने की ऐसी आदत होती है जो अपना टाइम, एनर्जी वेस्ट करते रहते, नींद भी खराब कर देते हैं। छोटी सी बात होगी और सोचेंगे बहुत लंबा, छोटी सी राई जैसी बात को भी पहाड़ जैसी बना लेंगे। बात कुछ भी नहीं होंगी और चिंतन इतना बड़ा करेंगे जो राई को पहाड़ बना लेंगे। लेकिन इन सभी का सूक्ष्म कारण है स्वार्थ, इच्छा, चाहना। इसने मेरी इंसल्ट क्यों की? बस इतनी सी बात का विस्तार ऐसा कर देंगे जो पूरा 24 घंटे की एनर्जी वेस्ट कर देगा। फिर वो तपस्या क्या करेंगे? तपस्या में तो मन बुद्धि एक के साथ एकाग्र चाहिए। लेकिन छोटी-छोटी बातों में अगर मन विस्तार में चला जाता है तो दादी कहती तपस्या कैसे करेंगे? तो तपस्या के पहले अपना चार्ट चेक करो और चेकिंग करके परफेक्ट बनो। साइलेंस की शक्ति, तपस्या की शक्ति ऐसी बढ़ाओ जो सूक्ष्म में भी कोई इच्छा ना रहे। अगर अब तक हो तो उसे समाप्त कर दो। कोई भी इच्छाएं कामनाएं अगर अभी तक है तो दादी कहते उसे समाप्त करो। इच्छा होगी तो उसकी निशानी है फीलिंग ज़रूर आएगी।
कोई मेरी बात दूसरे से कह रहा है तो उसका वाइब्रेशन आएगा, चिंतन चलता रहेगा। लेकिन हम अगर अच्छे हैं तो मौज में रहें। कोई हमारे बारे में कुछ कह भी रहा है दूसरों को, लेकिन अगर हम सत्य हैं, हम राइट हैं, तो दादी कहते हमारी अवस्था मौज की होनी चाहिए। हमने बुरा ही क्या किया है जो ऐसे चिंतन में समय गंवाते हैं। सदा बी गुड डू गुड का स्लोगन याद रखो तो किसी भी बात की फीलिंग नहीं आएगी। बी गुड डू गुड, सदा डबल ओके रहो। अच्छा है ना, सदा डबल ओके रहो, फिर नेचुरल हल्के हो जाएंगे। योग में बैठते ही लगे कि हम बिल्कुल हल्के हैं, उड़ रहे हैं। हमारी बुद्धि स्वच्छ साफ आईने की तरह हो तो उसमें कई अनुभव कर सकते हैं। यही अभ्यास हमें निरोगी बनाएगा, संपूर्ण बनाएगा। इस तपस्या से सारे विश्व में आवाज़ पहुंचेगा। हम सबकी एक ही भावना है कि विश्व का कल्याण हो, परिवर्तन हो, सुखमय संसार आए। यही एक संकल्प है, बाकी हमें और कुछ नहीं चाहिए। तपस्वी आत्माओं का एक ही संकल्प है। इसी संकल्प के लिए तपस्वियों का संगठन है कि सारे विश्व में अब परिवर्तन हो, विश्व का कल्याण हो, सुखमय संसार इस धरा पर फिर से आ जाए। तो इसीलिए हम सब इसी लक्ष्य को लेकर तपस्या कर रहे हैं। तो दादी जी ने जो भी हमें तपस्या के लिए बहुत सुंदर सुंदर युक्तियाँ बताई, विघ्नों का समाधान करने की भी युक्तियाँ बताई, उन सब को हम ज़रूर सूक्ष्मता और गहराई से चेक करके स्वयं को ऐसा तपस्वी मूर्त बनाएंगे। अच्छा, ओम शांति।